नमस्कार दोस्तों, मैं advocate naresh_kudal आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल vidhan ka Gyan पर। दोस्तों, सिविल केसेस लंबे चल सकते हैं। ऐसे में एक परिस्थिति ये आ सकती है कि जिस पार्टी के खिलाफ आपने केस फाइल किया है उसकी यानी कि defendant की डेथ हो जाए, तो ऐसी परिस्थिति में क्या वो केस आगे चलेगा या वहीं पर ख़त्म हो जाएगा? अगर वो केस आगे चलेगा तो किन शर्तों पर, और उसी केस को आगे चलाने के लिए केस करने वाले यानी वादी को क्या-क्या करना पड़ेगा, और इस परिस्थिति के लिए Civil Procedure Code में क्या प्रोविजंस किए गए हैं, आज हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। ज़रूरी नहीं आपने ये परिस्थिति फेस की हो, लेकिन कभी ना कभी आपको फेस करनी पड़ सकती है, इसलिए वीडियो का टॉपिक काफ़ी इम्पोर्टेंट और काम में आने वाला है। आगे बढ़ने के पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप लीगल टॉपिक्स में इंटरेस्टेड हैं लेकिन आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहें। दोस्तों, Civil Procedure Code के order 22 के rule 4 में इस बारे में प्रोविज़न दिया गया है कि जब किसी केस में प्रतिवादी यानी defendant की डेथ हो जाती है लेकिन वादी के पास वाद लाने का अधिकार बचा रह जाता है, वहां वादी द्वारा इस बाबत एप्लीकेशन फाइल किए जाने पर कोर्ट उस प्रतिवादी यानी कि defendant के विधिक उत्तराधिकारियों को केस में पार्टी बनाएगा और केस को आगे चलाया जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर किसी defendant की डेथ तो हो गई लेकिन उसकी डेथ हो जाने से वाद का कारण खत्म नहीं होता हो तो वादी कोर्ट में उस defendant के उत्तराधिकारियों की डिटेल लिखते हुए एक एप्लीकेशन देगा और कोर्ट से निवेदन करेगा कि defendant के उत्तराधिकारियों को पार्टी बनाया जाए। ऐसी एप्लीकेशन के फाइल होने पर कोर्ट ये देखता है कि क्या defendant की डेथ के बाद भी वाद का कारण बचा रहता है। अगर हाँ, तो फिर कोर्ट defendant के उत्तराधिकारियों को केस में पार्टी बनाने के लिए ऑर्डर कर देता है। दोस्तों, ये स्थिति प्राय उन केसेस के संबंध में आती है जो प्रॉपर्टी या रुपयों से संबंधित हो। जैसे कि मान लीजिए दो लोगों ने किसी प्रॉपर्टी की खरीद बिक्री के लिए एग्रीमेंट किया और उनमें आपस में कोई विवाद हो गया, जिस कारण प्रॉपर्टी खरीदने वाली पार्टी को कोर्ट में केस फाइल करना पड़ा था। अब अगर कोर्ट केस के दौरान प्रॉपर्टी बेचने वाली पार्टी की डेथ हो जाए तो भी प्रॉपर्टी खरीदने वाले को प्रॉपर्टी बाबत केस चलाने का अधिकार है और प्रॉपर्टी बेचने वाले के उत्तराधिकारी भी उस एग्रीमेंट से बाउंड होते हैं जो प्रॉपर्टी बेचने वाली पार्टी ने किया है। तो ऐसी स्थिति में ये कहा जाएगा कि वादी के पास वाद लाने का अधिकार बचा रहता है क्योंकि विवाद प्रॉपर्टी के बारे में है। इसी टाइप के काफ़ी सारे उदाहरण हो सकते हैं जिस भी केस में defendant की डेथ के बाद भी वाद लाने का अधिकार बचा रहता है तो defendant के उत्तराधिकारियों को पार्टी बनाकर केस को आगे चलाया जा सकता है। ये तो बेसिक प्रोविज़न है जिसके बारे में हमने बात की। अब इसी से रिलेटेड अन्य प्रोविजंस की बात करें तो दो चीज़ें इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहली तो ये कि कितने टाइम में वादी को एप्लीकेशन फाइल करनी होगी।
दूसरी बात ये कि अगर वादी ये एप्लीकेशन टाइमली फाइल ना करे तो क्या होगा। दोस्तों, बात करें लिमिटेशन की, तो defendant की डेथ के 90 दिन के भीतर भीतर वादी यानी प्लेंटिफ को ये एप्लीकेशन फाइल करनी पड़ती है और अगर वादी ऐसा नहीं कर पाता तो order 22 rule 4 के सब रूल 3 के अनुसार केस का अबेटमेंट हो जाता है, यानी कि केस खत्म हो जाता है। और रूल 9 में यह भी कहा गया है कि अगर इस तरह से किसी केस का अबेटमेंट हो जाता है तो उसी कॉज ऑफ एक्शन पर वादी दूसरा केस फाइल नहीं कर सकता। लेकिन कई बार ऐसा भी हो सकता है कि वादी को काफ़ी टाइम तक इस बात का पता ही ना लगे कि defendant की डेथ हो चुकी है, तो इसके लिए प्रोविज़न दिया गया है order 22 rule 4 के सब रूल 5 में, जिसके अनुसार अगर वादी को defendant की डेथ के बारे में टाइमली पता नहीं लगता तो जैसे ही उसको पता लगे वो defendant के उत्तराधिकारियों को केस में party बनाने के लिए एप्लीकेशन दे सकता है। लेकिन ऐसी परिस्थिति में उसको लिमिटेशन एक्ट की सेक्शन 5 के अंतर्गत लिमिटेशन से माफ़ी की एप्लीकेशन भी साथ में फाइल करनी होगी और फिर कोर्ट इन सारी चीज़ों को कंसिडर करते हुए ऑर्डर दे सकता है। अब बात करते हैं कि order 22 rule 4 की एप्लीकेशन लिखी कैसे जाएगी और एप्लीकेशन कहाँ पर फाइल की जाएगी। तो ये एप्लीकेशन भी उसी कोर्ट में और उसी फाइल के संदर्भ में पेश की जाती है जहां केस पहले से चल रहा हो। एप्लीकेशन में सबसे पहले कोर्ट का नाम और स्थान लिखे जाएंगे, फिर केस का नंबर, केस का वर्ष और एप्लीकेशन पेश करने की डेट लिखी जाएगी। फिर केस का टाइटल यानी कि वादी और प्रतिवादी के नाम लिखे जाते हैं। इसके बाद लिखा जाता है कि ये एप्लीकेशन Civil Procedure Code के order 22 rule 4 के अंतर्गत फाइल की जा रही है। और फिर एप्लीकेशन का मुख्य भाग शुरू होता है जिसमें केस का ब्रीफ इंट्रोडक्शन लिखा जाकर बताया जाएगा कि इस केस के प्रतिवादी एक्स वाई जेड जो भी हो उसकी डेथ इतनी तारीख को हो गई है और डेथ के बाद उस प्रतिवादी यानी defendant के उत्तराधिकारियों के रूप में जो जो लोग मौजूद हैं उनकी पूरी डिटेल यानी कि नाम और पते लिखे जाते हैं। और फिर लिखा जाता है कि प्रतिवादी की डेथ के बाद भी वाद कारण मौजूद है, इसलिए प्रतिवादी के विधिक उत्तराधिकारियों को party बनाकर दावा आगे चलाया जाना आवश्यक है। फिर अंत में रिलीफ सेक्शन में ये रिलीफ मांगी जाती है कि जिस defendant की डेथ हो चुकी है उसके legal representative को party बनाते हुए केस को आगे चलाया जाए। इस पर कोर्ट ऑर्डर करके विधिक प्रतिनिधियों को नोटिस जारी कर देती है। जब defendant के विधिक प्रतिनिधि कोर्ट में उपस्थित हो जाते हैं तो कोर्ट एप्लीकेशन पर हियरिंग करके ऑर्डर कर देता है और फिर वादी को मरने वाले defendant के प्रतिनिधियों को शामिल करते हुए संशोधित केस टाइटल फाइल करना होता है।
दोस्तों, ऐसी परिस्थिति में एक समस्या बहुत बार आती है कि वादी को इस बात का तो पता चल जाता है कि प्रतिवादी यानी defendant की डेथ हो चुकी है, क्योंकि इस बात की सूचना तो कोर्ट में defendant का वकील भी दे देता है, लेकिन वादी को ये पता नहीं होता कि उसके उत्तराधिकारियों में कौन-कौन हैं या वो सभी उत्तराधिकारियों को जानता नहीं है। कई बार ये भी होता है कि defendant की डेथ के बारे में तो वादी को पता चल जाता है, लेकिन डेथ की सही तारीख का पता नहीं होता, तो वादी क्या करे? दोस्तों, ऐसी परिस्थिति में वादी को जैसे ही प्रतिवादी की डेथ के बारे में पता चले, उसे डेथ के बारे में और विधिक प्रतिनिधियों के बारे में जो भी बेस्ट जानकारी मिल सके वो शामिल करते हुए एप्लीकेशन ज़रूर फाइल कर देनी चाहिए। फिर जब उसके विधिक प्रतिनिधियों में से कोई भी अपीयर होता है और बताता है कि मरने वाली पार्टी के और भी विधिक प्रतिनिधि हैं, तो कोर्ट उनके बारे में बाद में भी ऑर्डर कर सकता है, लेकिन एप्लीकेशन जानकारी से नब्बे दिन में फाइल कर देनी चाहिए। दोस्तों, उम्मीद है आज के टॉपिक को आप प्रॉपरली समझ गए होंगे। इसके अलावा भी आपके कोई लीगल सवाल हैं या फिर आप अपने किसी लीगल मैटर पर मुझसे राय लेने के लिए बात करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर ऊपर दिखाई दे रहे नंबरों पर फ़ोन या फिर WhatsApp करके कॉल बुक करवा सकते हैं। ऐसी ही लीगल जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।